हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ आटा नूडल्स, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। ये मैं गेहूँ का आटा ली हूँ, इसे मैं पानी डालकर अच्छे से गूंद लूँगी, जैसे रोटी का आटा तैयार करते हैं उस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैं गूंद ली। इसे मैं दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। ये मैं वेजिटेबल्स कट कर ली हूँ सभी जो मैं डालूँगी। ये दस मिनट हो गया है आटा गूंदे हुए। अब मैं इस तरीके से लोई काट कर बेल लूँगी रोटी की तरह। इस तरीके से हमें बेल लेना है। आप इसे घर पे आसानी से बना सकते हैं और बहुत ही हेल्दी है, बच्चे के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। वेजिटेबल्स जो बच्चे नहीं खाते हैं, आप इस तरीके से बनाकर दे सकते हैं। ये मैं कढ़ाई में पानी गर्म कर ली और रोटी जो बना के रखी थी उसे डाल दी। इसे मैं पाँच मिनट के लिए उबाल आने दूँगी, अच्छे से पक जाएगा। मैं इसे निकाल लूँगी। ये देखिए फ्रेंड, अच्छे से पक गया है। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ। इसे मैं ठंडा होने दूँगी। इसी तरीके से मैं सभी रोटी को बनाकर उबाल लूँगी और इस तरीके से मैं कट कर लूँगी लंबे लंबे पीसेस में। सभी को मैं इसी तरीके से कट कर लूँगी। आप लोग भी एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैं सभी को कट कर ली हूँ। अब मैं कढ़ाई को गर्म कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई गर्म हो गया है। मैं इसमें सरसों तेल को डाल दे रही हूँ और इसमें छौंक जीरा का लगा दी और ये हरा मिर्च कटा हुआ बारीक, ये प्याज कटा हुआ अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। गैस फ्लेम को हमें मीडियम रखना है। ये प्याज फ्राई हो गया, मैं गाजर काटा हुआ जो था वो डाल दी। ये शिमला मिर्च, ये टमाटर, ये बीट, सभी को मैं अच्छे से मिलाकर फ्राई कर लूँगी। दस मिनट कम से कम हमें इसे फ्राई करना है। ये मैं स्वाद अनुसार नमक को डाल दी। सभी को अच्छे से मिलाकर हम फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई हो गया है, मैं पत्ता गोभी को डाल दी, इसे भी अच्छे से मिला लूँगी।
बहुत ही टेस्टी लगता है ये नूडल्स। ये मैं मैगी मसाला को डाल दे रही हूँ। वेजिटेबल्स फ्राई हो गए हैं अच्छे से। मैगी मसाला को डाल के अच्छे से मैं मिला दी। ये मैं टमाटो केचप को डाल दे रही हूँ। ये chilli sauce, green chilli sauce इसे भी डाल दे रही हूँ। अच्छे से मैं मिला लूँगी। देखिए फ्रेंड, अच्छे से मैं मिला ली। अब मैं जो आटे को कट करके रखी थी उबाल कर, अब मैं उसे डाल दूँगी। सभी को अच्छे से मिला दूँगी। ऐसे मैं दस मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी। ये एकदम हेल्दी सा घर का बना हुआ आटा नूडल्स बनकर तैयार है। आप लोग भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद।